हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं परिवार का लालन पालन करने वाली ओवाराम की पतनी तीजा देवी लॉक्डाउन के बाद गटिया रोक से पीड़ित होने से मजदूरी नहीं कर पा रही है परिवार का बोज ओबाराम के बेटे सदाराम पर आ गया है लेकिन रोजगार नहीं मिलने के कारण परिवार के भूके वरने की नौबत आ गई है ओबाराम के बेटे की उम्र 17 वर्ष होने से उसे मन्रेगा में कारे नहीं मिल रहा है ओभाराम के बेटे ने मन्रेगा कारे में मज़ूरी के लिए कई बार ग्राम पंचायत में आवेदन किया लेकिन उम्र कम होने के कारण उसे रोजगार नहीं मिल रहा है ओभाराम का बेटा ज़ाड़ौली में संस्कुल दिद्याले में कक्षा दस्वी में बढ़ाई करता है परिवार के इतनी हालत खराब है कि उनको दो वक्त का भोचन नसीब नहीं हो रहा है जिला प्रशासन इस परिवार को आर्थिक सहायता दे या ओबाराम के बेटे सदाराम को मंड्रेगा में रोजगार दे मेरे माबाब भूके है सरकार ने गरीब परिवारों को आर्थिक संकट से निजात दिलाने के लिए कई योजना संचालित कर रखी है लेकिन इस गरीब परिवार को आज दिन तक योजनाओ का लाब नहीं मिला है परिवार का मुख्य टीबी की बिमारी से ग्रस्त है और जिंदगी और मौद के बीच संगर्श कर रहा है जीवन के संगर्श में बीच भवर में अटकी किष्टी को पार लगाने की कोशिश कर रही तीजा देवी भी अचानक गटियां रोक से पीडित हो गए परिवार के दोनों सदस्य अब बिस्तर में पड़े हुए है परिवार की माली हालत खराब देखकर बेटे का कलेजा पिस गया उसने भूके माबाब को दो वक्त की रोटी मिले उसके लिए मजदूरी करने का फैसला किया लेकिन कोरोना संक्रवन के कारण मजदूरी नहीं मिल रही है रोजगार का एक मात्र आज अब मन्रेगा पर थी उसने ग्राम पंचायत में गुहार लगाई मेरी माबाब भूके है साब मुझे रोजगार दो लेकिन ग्राम पंचायत ने सदाराम दिवासी की उम्र कम होने की दुहाई दी और सीधा घर का रास्ता दिखा दिया दिवासी समाज हर कोई इस परिवार की माली हालत खराब देखकर चिनते थे जागरूप टीवी के लिए सिरोई से भवानी सिंखी रेपोट